लोकायप्त न्यायमूर्ती SS कोठारी आए अजमेर मीडिया के माध्यम से लोगों को बताई लोकायप्त की महतोता लोकायप्त न्यायमूर्ती SS कोठारी आजमेर सरकेट हाउस आए चाउनों ने मीडिया से बात करते वे लोकायप्त की महतोता बताई कोठाली ने का कि मैं राजिस्तान में कई जगे विजिट कर चुका हूँ और उथर मैंने अधिकारियों के लावा लोगों को भी जागरूप किया है कि लोक आइक्ट संस्ता क्या है और उसका कारेशेत क्या है उसकी कारेप रणाली क्या है और किस तरह से जो प्रबुद लोग है जो अपनी शिकायत पेश करने में अशक्षित है या साधन हीन है और अपनी शिकायत पेश नहीं कर पा रहे है वो किस तरह से लोक आइक्ट सची वाले में प्रसूस करने के लिए माद्यम बन सकते हैं ये बात उन्हें बताई गई वे लोक आइक्ट के प्रति जागरुता फिलाइने के लिए एंच्योस का भी सयुग मिलता है किस तरह के इस्यूस थे क्या डिसक्षिन हुआ है और कहा कुछ लाइको नाजरी भी बाकि वासुल करते हैं देखिए हमारे लोका सेचाल में पैंडिंग कई फाइल्स ऐसी थी जिनका कि हम ये फिल कर रहा थे हमें सैटिसफेक्टरी रिप्लाइ नहीं मिल रहा है या जो रिप्लाइ मैं मांगा है वो हमें नहीं मिल रहा है हम तीन चार लेटर्स लिख चुके हैं और संबन से भी ऑफिस्टर्स को तलब करने की स्थिति आ गई ये वारेंट बेजने की स्थिति आ गई तो हमने सुचा कि उन सब फाइल को यहीं पर उफिस्टर्स को बुला के तो हमारे यहां से जिन जिन डिपार्टमेंट की ऐसी फाइले पेंडिंग थी, उन अफिसर्स को लेटर जारी कर दिये गए और उनको आज वो फाइल लेके आए हैं, उनसे यह सब फाइलें डिसकस की गई हैं, कई रिपोर्ट्स हमें मिल गई हैं, कईों में हमने उनको टाइम दिया कि यह तारिक दे दिये, कि इस तारिक को आप रिपोर्ट भेज दे, कुछ मामलों में जहां हमें लगा कि नई डिपा के आफिसर्स को पावंद किया है कि अमुक तारिक को आप लोकाइस से जाले में आकर और पूरी वस्तु इस्तिती की लेटेस्ट रिपोर्ट हमको पेश करें तो जो मकसद होता है वो यह होता है कि जो फाइल्स हमारे हैं पेंडिंग है वो एक्सपीडाइट हो जाया है उनका जल्दे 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 जुस्पीड हो जाए जो कंप्लेंट एक कंप्लेंट वाजिव कंप्लेंट हमारे हैं लेकिया है जैन्यूइन कंप्लेंट लेकिया है और हमारे जूडिशन की है उसको रिलीफ मिले उसकी वाजिव समस्या उसका हलो उसी के दिशा में यह जो मीटि से हमें हमने पाया की रिपोर्ट साही नहीं है उनमें हमidente MONS के खलाफ inवेस्टिकेशन शुरूर किया है और inवेस्टिकेशन کرके हमने recommendation किया government को कि इस officer ने यह duty इसको पूरी करनी ही थे वो नहीं करी सात मैं गल्स रिपोर्ट करके और लोकाई सेच्वाला को भुरहमित करने का भी प्रयास किया ऐसे मामलों में इंवेस्टेशने स्टार्ट करके गौर्डमेंट को रिक्मेंडेशन भेजी गई यह बहुत तरह केसेज में अस्टार्ट पर पर निस्टार्ट का इंवेस्टार्ट का जी भाएईस्ट लेवल पर है यह बहुत समवेद्शने को पारद रिष्टा के साथ और ये अपना दायुत तो मानते हुए कि ये हम जिस कुरसी पर बैठे हैं वहाँ पर जो हमारा कार है उसको पूरा करना हमारा करता है भी हमारा दायुत पर इस भावना से अगर काम करें तो शाहिद लोगों को जैपूर आने की लोकाई सच्छवाले में या उच्छा अधिका की वहाँ पर विजिट कर चुका हूँ और वहाँ जाके मैं आफिसस्स की मीटिंग के अलावा पॉبلिक की मीटिंग भी लियें एंज्ज việc की मीटिंग भीयें या Mooer किया कि लोकाई सथा क्या है? उसको अदिकार क्षेत्र क्या है? कारे परना लिक्या है? और किस तरह जो प्रबुद्वर्ग है? वह ऐसे लोग जिनकी शिकायत है जो अपनी शिकायत प्रेश करने मैं सिक्षित हैं या साधन ही नहीं या समझते नहीं है और पेशे नहीं कर पारे अपने श्कायत उनको किस तरह से वो लोकाई श्कवाले में शिकायत प्रस्तूद करने के लिए एक वो अपना माद्ध्यम बन सकते हैं उनको साहता कर सकते हैं ये एंज्योज को विचैशच वुच से हमने का है और कई NGO ने ऐसा किया भी है लोगों में जागरूप सा पैदा करने पर के और वो जो समस्या हैं उन्होंने हम को हम तक पहुचाई हैं और जहां जाते हैं वो मीटिंग करते हैं तो वहाँ शिकायद लिखने वाले भी होता है इस्टॉम्प वाले भी होता है राइटर भी ह होता है सब कुछ और जो डिफिकल्टी होती है हमारा स्टाफ उनको अफिसर्स असिस्स करते हैं और कई शिकायत आती हैं उनका निस्तारन कोशिश करते हैं कि वही का महीं हो सके तो वहीं हो से कि अधिकादी लोगों की शिकायतों का हल करें और इसमें हमें कुछ सफलता निश्य रूप से हमें मिल रही है